दो महीने पहले 12 ओगस्ट 2021 को यूनियन मिनिस्ट्री अफ रिन्यूबल एनर्जी ने अनौन्स किया था इस देश ने एक नया माइल्श्टोन क्रॉस कर दिया है 100 गीगावाट्स रिन्यूबल एनर्जी केपासिटी का यानि इतनी केपासिटी अलड़ी इंस्टॉल करी जा चुकी है देश में रिन्यूबल एनर्जी की ये टार्गेट ओरिजिनली रखा गया था 2022 के लिए जो कि इंडिया ने पहले अचीव कर लिया एक अच्छी खबर है इसके लावा एक और सल्यूशन बताया जाता है कि सरकार MSMEs पर ज्यादा फोकस करें माइक्रो, स्मॉल और मीडियम अंटरप्राइजे अस कंपेर्ड टू बड़ी बड़ी मिलियन डॉलर कंपनीज